वेल्कम बेक अगेन और मैं हूँ यमन और इस वीडियो में हम बात करेंगे हमारे ही कोर्स बारे में जानेंगे जो कि हमारे कोर्स के बारे में होगा इस वीडियो में आप जानोगे कि इस course में आप क्या-क्या सीखने वाले हो इस course में total 14 chapter हैं तो इन 14 chapter में क्या-क्या सीखोगे तो वो जानते हैं मारा पहला chapter होगा introduction पर इसके अंदर हम तीन topic पर बात करेंगे हमारा पहला topic होगा what is contortion, bone breaking, flexing मारा second topic होगा difference between contortion and bone breaking फिर हमारा third topic होगा history of bone breaking इसमें आप जानोगे bone breaking की history के अबारे में हमारा second chapter होगा जो कि बेस जह साइन्स के एवग पर इसका नाम है science behind bone breaking science behind bone breaking के अंदर हम बात करेंगे bone breaking के पीछे क्या science है तो इसको समझने के लिए इसे भी हमने तीन topic में बाटा है तो हमारा पहला topic होगा flexibility work on human body second topic होगा pain in human body और third topic होगा shoulder rotation of a bone breaker इसमें जानेंगे कि shoulder rotate कैसे होता है और bone breaking at the time shoulder rotate कैसे और क्यों होता है हमारा third chapter होगा nutrition and myth के अबारे में इसमें हम जानेंगे कि क्या best nutrients है जो कि आप आपकी टाइट में ले सकते हो और साथी साथ nutrients क्या होते हैं और जो भी इससे related myth है वो भी इस course में हम उन पर बात करेंगे कि वो सच है या जूट है chapter 4 होगा exercise for bone breaking इसमें हम बात करेंगे वो सभी exercise के बारे में तो कि मैंने खुछ personally सीखी थी अब bone breaking की सेखने के लिए और जो भी exercise थी जो भी मैंने परसनल सीखी है तो जो से मुझे बेनेफिट मिला है और आपको बताऊँगा साथी साथ हम बात करेंगे stretching के types के बारे में stretching के best type है हम उसका use करेंगे और फिर हम बात करेंगे number of exercise के बारे में जितनी भी exercise है जो कि मैंने सीखी थी वह मैं आपको सीखाऊँगा इसके बाद जो हमारा main goal है bone breaking सीखना उस पर बात होगी तो उसके लिए हम हमारे 6 moves है bone breaking के वह सीखेंगे सबसे पहले हम सीखेंगे jump rope फिर हम सीखेंगे wish grab फिर सीखेंगे हम dead up फिर सीखेंगे 360 फिर सीखेंगे diamond diamond वैसे तो simple है पर यह सब करने के बाद हम diamond सीखेंगे आप चाहो तो diamond को पहले भी सीख सकते हो सबसे आगरी में सीखेंगे हम advanced jump rope हमारा next chapter होगा transition पर वैस इसमें हम बात करेंगे transition क्या होते हैं इन्हें कैसे perform किया जाता है इनका use कैसे किया जाता है और इसके creative process क्या हो सकती है फिर हम बात करेंगे tips के बारे में तो इस tips के chapter में मैंने अपनी personally जितनी भी मुझे experience है bone baking की मैंने वो सभी tips किसमें दी हैं मुझे लगबग 5-7 साल हो चुके bone baking करते करते और इन 5-7 साल के बीच में जो भी मैंने सीखा वो इस tips के chapter में मैं आपको बताऊंगा कि जो better tips हैं जो कि आप follow करके easily bone baking सिख सकते हो फिर हम बात करेंगे हमारे bonus के बारे में तो इसमें bonus भी आपको मेलेगा और bonus के अंदर हमने दो topic रखे हैं हमारा पहला topic होगा हमारे course से ही related इस topic में हम बात करेंगे 90 day workout routine इसमें हम बात करेंगे कि average इंसान केसे bone baking सिख सकता है कि हम 90 day के अंदर केसे bone baking सिख सकते हैं इसके लिए मैंने time schedule बनाया है और इसका पुरा chart होगा और इसके अंदर body type के category है जो कि आप जिस body type के अंदर आओगे आपकी जैसी body type होगी उसके हिसाब से आपको वो chart को follow करना होगा जो हमारा second topic होगा उसमें हम बात करेंगे मेरे secret के बारे में जो कि मैं dance में use करता हूँ एक ऐसा secret जो कि आपको शाहत किसी ने बताया नहीं होगा बट वो में इस video tutorial में आपको बताऊंगा हमारे course के थुरू हमारे course में बताऊंगा कि हमें इसा कौना cigarette जो अपने dance में यूज करता हूँ आपके भी काम आएगा आखरी chapter होगा हमारा conclusion पर की ending होगी आपको यह सब कुछ सीखने वाले हो हमारे इस course में तो जल्दी हजल्दी इसे course को purchase कीजिए और bone making सीखना start कीजिए तो मिलते हैं next tutorial में next tutorial होगा हमारा arm away उपर जलिए जब तक के लिए good bye मिलते हैं next tutorial में and till then keep dancing कर दो दो कीजिए झालया आपको